Hello and welcome to Achievers IQ Education. दोस्तों, इस वीडियो में हम कुछ इंपॉर्टेंट मिसलिनियस प्रश्नों को जानेंगे जो कि हमारी आने वाली किसी भी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है। तो चलिए चलते हैं हमारे पहले प्रश्न पर, और हमारा पहला प्रश्न है, एक कोण उसके पूरक से 26 डिग्री अधिक है, कोण की माप क्या हो, क्या है? चलिए दोस्तों देखिएगा, मान लेते हैं हमारे पास एक कोण है ए, दूसरा कोण है बी। ओके, चलिए देखिएगा, दो कोण आपस में पूरक कोण तभी हो सकते हैं जब का जब उनका योग 90 डिग्री हो। इसका मतलब यह है कि angle A plus angle B की जो वैल्यू होगी वह होगी 90 डिग्री। ओके, अब हमारे पास प्रश्न में दिया हुआ है कि एक कोण उसके पूरक से 26 डिग्री अधिक है। इसका मतलब यह है कि हमारे पास जो दो कोण दिए हुए हैं उनमें से जो एक कोण है वह दूसरे से 26 डिग्री अधिक है, या हम यूं कहें कि इन दोनों कोणों का आपस का अंतर 26 डिग्री दिया हुआ है। तो चलिए मान लेते हैं एक कोण बड़ा होगा, ऑब्वियसली मान लेते हैं हमारे पास एंगल ए बड़ा है, तो angle A minus angle B होगा हमारे पास 26, जो कि हमारे पास प्रश्न में दिया हुआ है। चलिए यदि इसे सॉल्व करें और इसे आपस में ऐड करें तो हमारे पास नेगेटिव साइंस आपस में कट जाएंगे, है ना। हमारे पास बच जाएगा two angle A equal to, यह आपस में जुड़ रहा है तो 90 प्लस 26 होगा हमारे पास 116। यहाँ से हमें पता चलेगा एंगल ए, और एंगल ए की वैल्यू क्या होगी हमारे पास, यह होगी हमारे पास 58 डिग्री। तो इसका मतलब यह है कि जो हमारा सही आंसर है वह है हमारा क्या, ऑप्शन नंबर ए 58 डिग्री। यहाँ से हम दूसरे एंगल को भी निकाल सकते हैं, एंगल बी होगा हमारे पास, जब दो का योग 90 डिग्री है, एक ए ए निकला हमारे पास 58 डिग्री, तो दूसरा क्या होगा 90 माइनस 58 इक्वल टू 32 डिग्री। ओके, चलिए चलते हैं हमारे दूसरे प्रश्न पर, और हमारा दूसरा प्रश्न है, यदि cos alpha upon cos beta equal to A, sin alpha upon sin beta equal to B, तब साइन स्क्वायर बीटा के बराबर क्या होगा। चलिए देखिएगा, हमारे पास दो इक्वेशन दी हुई है। मान लेते हैं सबसे पहले cos alpha upon cos beta equal to A है, तो मैं इसे लिख सकता हूं क्या, cos alpha equal to, ये cos beta यहां जाकर मल्टीप्लाई बनाएगा तो यह हो जाएगा a into हमारे पास मिलेगा cos beta. यह हमारी इक्वेशन नंबर वन हुई। Sine B sine alpha upon sine beta equal to हमारे पास b दिया हुआ है, तो यह क्या हो जाएगा हमारे पास, sine alpha equal to B sine beta.
अब हमारे पास पूछा गया है कि साइन स्क्वायर बीटा क्या होगा। हमारे पास स्क्वायर पूछा गया है इनका, तो सबसे पहले इन दोनों का हम स्क्वायर कर लेते हैं। तो देखिएगा स्क्वायर करके क्या मिलेगा, इन दोनों का अलग अलग स्क्वायर होगा तो यह होगा हमारे पास cos square alpha equal to A square cos square beta. इस इक्वेशन का स्क्वायर होगा तो यह हो जाएगा हमारे पास sine square alpha equal to B square sine square beta. चलिए अब इन दोनों इक्वेशंस को आपस में ऐड करते हैं और देखते हैं हमें क्या मिलेगा। इन दोनों को आपस में ऐड करने पर हमें मिलेगा क्या, sine square alpha plus cos square alpha equal to ये प्लस ये क्या होगा हमारे पास, B square sine square beta plus A square cos square beta. चलिए देखिएगा हमारे पास जो ये इक्वेशन है, हमारे पास यदि हम इसके लेफ्ट साइड को देखें, इसका मतलब sine square alpha plus cos square alpha को, तो यह हमारे पास कुछ फॉर्म में दिख रहा है, बिल्कुल दिख रहा है। यह दिख रहा है हमारे पास किस में, sine square theta plus cos square theta equal to one formula है ना हमारे पास, तो यह इसी फॉर्म में हमारे पास दिया हुआ है। आप कंफ्यूज मत होइएगा कि यहाँ पर हमारे पास अल्फा दिया हुआ है और यहाँ मैंने आपको थीटा दिया हुआ है। यहाँ पर थीटा हम कुछ भी हो सकता है, मान लेते हैं हमारे पास दो सेम नंबर है, चाहे वह 45 डिग्री है या 60 है या 90 है, हमारे पास यहाँ पर सेम वैल्यू होनी चाहिए। तो हम उस वैल्यू की जगह पर थीटा रख सकते हैं या थीटा की जगह पर हम उस वैल्यू को रख सकते हैं, उससे कोई भी चेंजेस हमारे क्वेश्चन में नहीं होगा। चलिए देखिएगा, हमारे पास sine square theta alpha plus cos square alpha है, या एज it is हमारे पास sine square theta plus cos square theta की फॉर्म में है, है ना। तो इसका मतलब जब हमारे पास sine square theta plus cos square theta equal to one होता है, तो इसका मतलब हम यहाँ पर टोटल इस पूरे की जगह पर वन लिख सकते हैं। तो चलिएगा देखिएगा, एक बराबर होगा हमारे पास B square sine square beta plus A square. अब यहाँ पर हमारे पास क्या दिया हुआ है, कॉस स्क्वायर बीटा। हमें तो साइन थीटा चाहिए था, साइन स्क्वायर बीटा की वैल्यू चाहिए थी। तो देखिए हमारे पास जब sine square theta plus cos square theta equal to one होता है, तो क्या मैं इसी इक्वेशन को इस तरीके से लिख सकता हूँ, cos square theta equal to one minus sine square theta. मैंने बस साइन स्क्वायर थीटा को इसके राइट हैंड साइड में ट्रांसफ़र किया, तो मैं लिख सकता हूँ कॉस स्क्वायर थीटा की जगह पर one minus sine square theta, और यहाँ पर हमारे पास कॉस स्क्वायर थीटा दिया हुआ है तो इसका मतलब मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा, one minus sine square theta. तो लिखिएगा ए स्क्वायर इसके साथ मल्टीप्लाई में है तो यह हो जाएगा one minus sine square beta, क्योंकि यहाँ पर बीटा है तो यह बीटा होगा। इस ए स्क्वायर से हम इसके मल्टीप्लाई के साथ इस ब्रैकेट को ओपन करते हैं तो हमें मिलेगा one equal to B square sine square beta plus A square into one equal to हमारे पास ए स्क्वायर रहेगा, ये माइनस एज it is आएगा, A square into sine square beta हमारे पास होगा A square sine square beta. चलिए देखिए अब हमारे पास यहाँ पर तीन पद हो गए एक तरफ से, है ना, B square sine square beta एक हो गया, ए ए स्क्वायर दूसरा हो गया और minus A square sine square beta हमारे पास दूसरा है। अब यदि मैं इस ए स्क्वायर को ट्रांसफर करूं अपने लेफ्ट हैंड साइड में तो यह होगा हमारे पास one minus A square equal to, अब देखिए हमारे पास यहाँ क्या बच जाएगा, B square sine square beta minus A square sine square beta. तो मैं यहाँ से directly sine square beta common ले लेता हूं, तो अंदर क्या बचेगा हमारे पास, इतने हिस्से में से तो हमारे पास बचेगा बी स्क्वायर, ये माइनस का माइनस आया, और इतने हिस्से से जब हम साइन स्क्वायर बीटा को कॉमन बाहर ले चुके हैं तो अंदर क्या बचेगा हमारे पास, मात्र ए स्क्वायर। अब ये ए, इसको इस पूरे को B square minus A square को ट्रांसफर करते हैं इसके बटे में, तो हमारे पास यहाँ से साइन स्क्वायर बीटा की वैल्यू का पता चलेगा, यह होगी one minus A square whole upon B square minus A square. तो चलिए देखिए हमारे पास ए स्क्वायर बीटा की जो वैल्यू मिली वह मिली A minus one minus A square whole upon B square minus A square. यह किस ऑप्शन के साथ मैच कर रहा है, ए नहीं है, बी नहीं है, सी के साथ मैच कर रहा है। लेकिन हमारे पास सी स्क्वायर सी ऑप्शन में ए स्क्वायर माइनस वन दिया हुआ है, तो चलिए इसमें थोड़ा सा चेंजेस और करेंगे हम। यह होगा equal to minus A square, यह माइनस का है, हमारे पास वन प्लस का है, तो पहले इनके प्लेसेस को हम चेंज करते हैं। देखिए मैं इसी को लिख सकता हूं minus A square plus one लिख सकता हूं ना, अपॉन नीचे वाले को लिख सकता हूं minus A square plus B square. इससे कोई दिक्कत है? बिल्कुल भी नहीं है। मैंने सिर्फ इनके प्लेसेस को ही तो चेंज किया है, इनके साइन को अभी मैंने बिल्कुल भी चेंज नहीं किया। यदि इस वन को देखें यह प्लस का है, इसमें भी हमारे पास वन प्लस का है, ए स्क्वायर इसमें माइनस का है, इसमें भी हमारे पास ए स्क्वायर माइनस का है, तो यह हो जाएगा हमारे पास। अब इसमें से हम माइनस को कॉमन लेंगे तो यह क्या बचेगा, माइनस बाहर आया, अंदर बचा हमारे पास ए स्क्वायर।
अब ये जो प्लस था यह हो जाएगा माइनस, क्यों? क्योंकि जब हम इस ब्रैकेट को फिर से ओपन करेंगे माइनस के मल्टीपल में तो ये माइनस ए स्क्वायर के साथ मल्टीप्लाई होके माइनस ए स्क्वायर बनाएगा, फिर माइनस इंटू माइनस प्लस होगा और वन हमारे पास ऐसा ही रहेगा, तो या फिर बाद में हमारे पास प्लस का वन हो जाएगा। तो इसी तरीके से बटे में भी होगा, माइनस बाहर आया, A square minus B square आया, माइनस से हमारा माइनस कैंसिल हुआ और फाइनली हमारे पास क्या बचा, minus A square minus one upon A square minus B square, यानी कि हमारा option number C is the right answer. चलिए चलते हैं हमारे अगले प्रश्न पर और हमारा अगला प्रश्न है, यदि two minus cos square theta equal to three sine theta cos theta है, जहां sine theta is not equal to cos theta, तब टेन थीटा का मान क्या होगा। चलिए देखिएगा, हमारे पास यह पूरी इक्वेशन जो दी हुई है यह दी हुई है two minus cos square theta minus three sine theta cos theta. हमें वैल्यू निकालनी है किसकी, टेन थीटा की। तो मैं इस इक्वेशन में किस चीज़ से डिवाइड करूं कि हमारे पास यह इक्वेशन टेन थीटा की फॉर्म में जाए। तो चलिए मैं इसे डिवाइड करता हूं कॉस स्क्वायर थीटा से, तो यह होगी हमारे पास टू अपॉन दो में पहले हमने कॉस स्क्वायर थीटा से भाग दिया है ना, माइनस कॉस स्क्वायर थीटा से हमने कॉस स्क्वायर थीटा में भाग दिया इक्वल टू थ्री, यह होगा हमारे पास three sine theta cos theta. मैं इसमें भी भाग दूंगा किससे, कॉस स्क्वायर थीटा से, लेकिन मैं इसमें कॉस स्क्वायर थीटा को क्या लिख सकता हूँ, देखिए कॉस स्क्वायर थीटा को क्या मैं ऐसा लिख सकता हूँ, cos theta into cos theta. देखिए दोस्तों, हम कभी कॉस स्क्वायर थीटा लिख सकते हैं, कहीं पे हम cos square theta into cos square theta लिख सकते हैं, और इस तरीके के जो भी चेंजेस होते हैं यह हमारी रिक्वायरमेंट के हिसाब से हम इनमें करते हैं। चाहे मैं कॉस स्क्वायर थीटा लिखूं, चाहे मैं cos theta into cos theta लिखूं, बात तो हमारी एक ही है। यह बस इसलिए होता है कि जहां पर हमारे पास जिस चीज़ की रिक्वायरमेंट है हम उसे उस तरीके से पुट करें, क्योंकि देखिएगा यहाँ पे हमारे पास सिर्फ कॉस स्क्वायर थीटा है, तो मैं यहाँ पर कॉस स्क्वायर थीटा से डायरेक्टली डिवाइड करूँ तो हमारे पास डायरेक्ट वन आएगा, है ना। और यहाँ पर मैं कॉस स्क्वायर थीटा की बजाय लिखूँ मैं यदि cos theta into cos theta, इसमें मुझे भी आसानी होगी और आपको भी समझने में आसानी होगी। देखिएगा कैसे, कॉस थीटा से हमारा कॉस थीटा कट जाएगा, ये हमारे पास sine theta upon cos theta बचेगा, जो कि चेंज होगा किसमें, टेन थीटा में। तो देखिए ये हमारे पास दो है, तो दो गुणा हम लिख सकते हैं one by cos square theta, और one by cos square theta होता है हमारे पास sec square theta minus cos square theta upon cos square theta, मतलब कि वन हो जाएगा हमारे पास। यहाँ बच जाएगा हमारे पास three sine theta upon cos theta होता है हमारे पास क्या, टेन थीटा, है ना। तो देखिए अब हमारे पास एक वैल्यू आई हमारे पास सेक थीटा, एक आई हमारे पास टेन थीटा, और हमारे पास फाइनली टेन टेन थीटा की हमें वैल्यू चाहिए। तो क्या मैं सेक स्क्वायर थीटा को टेन थीटा में कन्वर्ट कर सकता हूँ? बिल्कुल कर सकता हूँ। देखिए हमारे पास एक फॉर्मूला होता है sec square theta minus tan square theta equal to one, है ना। तो सेक स्क्वायर थीटा होगा हमारे पास, टेन स्क्वायर थीटा को मैं ट्रांसफर करता हूं यहां, तो यह क्या हो जाएगा one plus tan square theta. तो इसका मतलब यह है कि सेक स्क्वायर थीटा की जगह मैं लिख सकता हूं one plus tan square theta. तो चलिए लिखिएगा, तो यह हो जाएगी इक्वेशन हमारे पास two into one plus tan square theta bracket के बाहर हमारे पास minus one equal to three tan theta, है ना। चलिए ब्रैकेट को ओपन करते हैं तो यह मिलेगा हमारे पास two into one equal to two plus two tan square theta minus one equal to three tan theta. Okay, अब ये दो है हमारे पास प्लस का, यहाँ पर माइनस वन है, तो दो में से एक गया, हमारे पास क्या बचेगा, एक ही बचेगा। तो यह हो जाएगा one plus two tan square theta. चलिए इसे भी हम ट्रांसफर कर लेते हैं अपने लेफ्ट हैंड साइड में, तो यह हो जाएगा minus three tan theta equal to one. अब हम इस इक्वेशन को यदि ध्यान से देखें तो यह हमारे पास कुछ दिख रहा है, यह हमारे पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिख रही है, है ना, जो होती है हमारे पास। जैसे कि मान लेते हैं, चलो मैं इसे पहले से एक बार रिराइट कर लेता हूँ, इसे थोड़ा हम क्रम वाइज लगा लेते हैं। तो यह मान लेते हैं यही इक्वेशन मैं ऐसा भी लिख सकता हूँ, tan square theta minus three tan theta plus one equal to zero, है ना। तो चलिए देखिएगा, अब मैं इस इक्वेशन को किस तरीके से तोड़ूं कि मेरे पास, मतलब हमें इसके कुल मिलाकर फैक्टर करने हैं, है ना, और फैक्टर आपको पता है हम इक्वल टू जीरो रखते हैं। तो देखिए मैं इस थ्री टेन थीटा को किस तरीके से तोड़ूं, तो देखिए हमारे पास ये हो जाएगा two tan square theta minus three tan theta को मैं लिख सकता हूँ two tan theta minus tan theta.
plus one equal to zero. Okay, देखो minus two tan theta minus tan theta equal to होगा हमारे पास क्या, आपस में ये तो जुड़ जाएगा, बस साइन तो माइनस का रहेगा और यही तो हमारे पास ऊपर की इक्वेशन में दिया हुआ है, है ना। तो यह होगा हमारे पास, देखो इस वाले हिस्से से हमारे पास कॉमन क्या आया, यहाँ से हमारे पास कॉमन आया टू टेन थीटा कॉमन आया, अंदर क्या बचा हमारे पास टेन थीटा बचा, माइनस ये टू टेन थीटा बाहर आया तो फाइनली हमारे पास वन बचा, माइनस वन बचा, माइनस वन हमने यहाँ से कॉमन लिया तो हमारे पास क्या बच जाएगा tan theta minus one equal to हमारे पास जीरो हो जाएगा। इस तरीके से हमारे पास दो फैक्टर मिले, एक तो टू टेन थीटा के साथ हमारे पास माइनस वन का कॉम्बिनेशन बना और ये एक ये हमारे पास कॉम्बिनेशन बना इसका। तो इसका मतलब हमारे पास फाइनली मिला two tan theta minus one और एक फैक्टर मिला हमारे पास टेन थीटा माइनस वन। तो अब हम इन इनके इक्वल टू में अलग अलग एक बार जीरो रखते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम रखते हैं किसके, इसके इक्वल टू में जीरो रखिएगा, two tan theta minus one equal to zero, तो यह हो जाएगा tan theta equal to minus one transfer हुआ प्लस बना और बटे में गया क्या दो, तो हमारे पास पहले टेन थीटा की वैल्यू आई एक बटा दो। दूसरा है हमारे पास tan theta minus one equal to zero, तो टेन थीटा की जो वैल्यू आई हमारे पास क्या आई, वन आई है। अब देखिए टेन थीटा की जो वैल्यू है ना वन, यह होती है हमारे पास पैंतालीस डिग्री में, टेन पैंतालीस के बराबर ही तो वन होता है हमारे पास। लेकिन देखिए हम इसे नहीं ले सकते, क्यों नहीं ले सकते, क्योंकि पैंतालीस में चाहे साइन थीटा कॉस थीटा हो, टेन थीटा कॉट थीटा हो या सेक थीटा कॉसेक थीटा हो, हमेशा आपस में सबकी वैल्यू समान होती है। मतलब सबकी का मतलब ये नहीं कि साइन का आपका टेन के साथ बराबर होगा, नहीं, साइन कॉस बराबर होते हैं, कॉस कॉस टेन और कॉट बराबर होते हैं, सेक और कॉसेक हमारे बराबर होते हैं, है ना। तो इसका मतलब हम इसे नहीं ले सकते, क्यों, क्योंकि हमारे पास कंडीशन है sine theta is not equal to cosec cos theta. तो इसके साथ अब हम जाएंगे दूसरे ऑप्शन के साथ, तो हमारे पास जो फाइनली वैल्यू मिलेगी वह मिलेगी tan theta equal to one by two, यानी कि हमारा option number B is the right answer. चलिए दोस्तों चलते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। चलिए हमारा अगला प्रश्न है, एक प्रकाश के खंभे के शीर्ष के दो एक रेखस्थ बिंदुओं ए और बी से उन्नयन के कोणों का माप क्रमशः 30 डिग्री और 60 डिग्री है। चलिए देखिएगा, मान लेते हैं हमारे पास कोई एक खंभा है, इसके एक रेखस्थ की वह बात कर रहा है, मान लेते हैं इधर की साइड वह दो बिंदुओं की बात कर रहा है और उनके उन्नयन कोण वह 60 और 30 है। यह हमारे पास मान लेते हैं कोई दो बिंदु हैं एक ही तरफ।
यह मान लेते हैं हमारे पास पॉइंट ए है, यह हमारे पास पॉइंट बी है, यह हमारे पास सी है, यह हमारे पास डी है। यह वाला कोण हमारे पास कितना होगा? यह तो हमारे पास 60 डिग्री होगा। यह कोण हमारे पास कितना होगा? यह हमारे पास 30 डिग्री होगा। क्यों? क्योंकि जितना दूर होगा उतना कोण छोटा होता जाता है। देखिए, यदि बिंदुओं के बीच की दूरी 250 मीटर है, यह बिंदु है हमारा एक, यह बिंदु है हमारा एक, इन दोनों के बीच हमारे पास 50 मीटर की डिस्टेंस है और मान लेते हैं यहाँ से यहाँ तक हमारे पास x metre की डिस्टेंस है, ठीक है। तो वह कहता है तो खंबे की ऊंचाई कितनी होगी जी? हमारे पास h बराबर पूछा गया है, इसकी हाइट क्या होगी। तो चलिए देखिएगा, सबसे पहले चलते हैं हम एंगल, हमारे पास चलते हैं पहले त्रिभुज ए बी और सी में। तो यह हो जाएगा हमारे पास tan sixty degree equal to A B upon B C. Tan sixty कितना होता है हमारे पास? हमारे पास टेन सिक्सटी की वैल्यू होती है root three equal to A B, तो हमें एच निकालना ही है, बी सी हमारे पास एक्स दिया हुआ है, तो इसका मतलब एच बराबर हमारे पास क्या हो जाएगा, एक्स रूट थ्री। चलिए चलिए अब चलते हैं हम एंगल त्रिभुज ए बी डी में। ओके, तो यह हो जाए हमारे पास tan thirty degree equal to A B upon B D. तो यह हो जाएगा हमारे पास टेन थर्टी की जो वैल्यू होती है वह होती है one by root three equal to A B, तो हमारे पास एच दिया हुआ है, एच अपॉन, तो यह हो जाएगा एक्स प्लस दो सौ पचास मीटर, है ना। तो एच की वैल्यू यहाँ से हमारे पास कितनी आएगी, तो यह मल्ट ऊपर चले जाएगा, यह हो जाएगा एक्स प्लस दो सौ पचास बटा रूट थ्री। अब हमें निकालना है क्या, एच। देखिएगा एच यहाँ पर भी है, इसकी वैल्यू, एच की वैल्यू यह भी है, एच दोनों केसेस में तो हमारे पास समान ही तो होगा, तो एच इक्वल टू मैं एच लिख, लिख सकता हूँ, तो यह क्या हो जाएगा हमारे पास x root three equal to x plus दो सौ पचास बटा रूट तीन। तो ये अंडर रूट थ्री हमारे पास यहाँ मल्टीप्लाई में जाएगा, root three into root three क्या होगा हमारे पास तीन, तो three x equal to x plus दो सौ पचास, एक्स ट्रांसफर होगा यहाँ माइनस में जाएगा, तीन एक्स में से एक एक्स गया तो बचा कितना टू एक्स, और टू एक्स की वैल्यू दो सौ पचास, तो एक्स बराबर कितना होगा हमारे पास एक सौ पच्चीस। तो एक्स की वैल्यू आप किसी में भी रख सकते हैं, चाहे इस इक्वेशन में रख दीजिए, चाहे इस इक्वेशन में रख दीजिए, जिसमें भी आपको सूटेबल हो आप उसमें रख सकते हैं और वहाँ से आप h की वैल्यू ले सकते हैं। तो चलिए हम रखते हैं किसमें, इस इक्वेशन नंबर वन में। तो h बराबर होगा आ, हमारे पास एक सौ पच्चीस रूट तीन और यही हमारा आंसर होगा।
अच्छा, हमारे ऑप्शन हमारे पास क्लियरली हैं, तो देखिएगा, चलिए रूट थ्री की वैल्यू रखते हैं, 125 गुणा रूट थ्री होता है हमारे पास अप्रॉक्सीमेटली 1.73 और यह मल्टीप्लाई होगा हमारे पास होगा लगभग 216.5 के करीब, मतलब ऑप्शन डी हमारा सही आंसर है। आप इसे मल्टीप्लाई करके अपना कमेंट में आंसर कर सकते हैं। चलिए चलते हैं हमारे अगले प्रश्न पर और हमारा अगला प्रश्न है, यदि sine theta plus cos theta equal to under root two cos 90 minus theta है तो कॉट थीटा का मान क्या है। चलिए देखिएगा, हमारे पास ये इक्वेशन दी हुई है, sine theta plus cos theta equal to under root two cos theta, under root two cos 90 minus theta. चलिए यदि हम सिर्फ इस वाले पार्ट को देखें, सबसे पहले इतने हिस्से को देखें, कॉस 90 माइनस थीटा होता है हमारे पास साइन थीटा, तो मैं इसी इक्वेशन को लिख सकता हूँ sine theta plus cos theta equal to under root two. सिर्फ इस हिस्से में कॉस 90 माइनस थीटा होता है हमारे पास साइन थीटा। तो चलिए अब इस इस इक्वेशन में मैं किस चीज़ से भाग दूं कि हमारे पास कॉट थीटा का मान निकले, यह तो काफ़ी सिंपल है। यदि हम इस पूरी इक्वेशन को साइन थीटा से डिवाइड करें तो चलिए देखिएगा, यदि मैं इसे साइन थीटा से डिवाइड करूं तो यह हो जाएगा sine theta upon sine theta upon, यह हो जाएगा हमारे पास sine theta upon sine theta, sine theta upon sine theta one हो जाएगा, plus cos theta upon sine theta होता है हमारे पास कॉट थीटा इक्वल टू, यह आपस में वन हो जाएगा तो बच जाएगा मात्र रूट टू, और तो कॉट थीटा की जो वैल्यू होगी वह क्या होगी, रूट टू माइनस वन, मतलब कि हमारा option D is the right answer. चलिए चलते हैं हमारे अगले प्रश्न पर और हमारा अगला प्रश्न है, यदि टेन थीटा इक्वल टू आठ बटे पंद्रह और थीटा न्यून कोण है तो कॉसक थीटा का मान ज्ञात करें। चलिए देखिएगा, हमारे पास सबसे पहले एक चीज को समझिएगा, हमने देखा था सबसे पहले लाल बटे कक्का, इसका मतलब होता है हमारे पास साइन थीटा, तो साइन थीटा का मतलब एल बटे के मतलब लंब बटा कर्ण, लंब बटा कर्ण। इसी तरीके से आगे बढ़ेंगे कॉस थीटा, तो कॉस थीटा का मतलब होता है हमारे पास आधार बटे कर्ण, आधार बटे कर्ण। इसी तरीके से हमारे पास टेन थीटा की जो वैल्यू होती है वह होती है लंब बटे आधार, लंब बटे आधार। तो हमारे पास टेन थीटा दिया हुआ है कितना, आठ बटे पंद्रह, तो हमारे पास आठ सॉरी आठ बटे पंद्रह, तो टेन थीटा बराबर हमारे पास होता है लंब बटे आधार। तो मान लेते हैं हमारे पास यह कोई त्रिभुज है, यह होता है लंब बटे आधार, और लंब की वैल्यू आठ है, आधार की वैल्यू हमारे पास पंद्रह दी हुई है, है ना। तो हमारे पास कर्ण क्या होगा, तो कर्ण का वर्ग मान लेते हैं हमारे पास कर्ण एच है, ठीक है। तो कर्ण का वर्ग बराबर होता है हमारे पास आधार का वर्ग, पंद्रह का वर्ग कितना हो जाएगा 225 प्लस आठ का वर्ग कितना होगा हमारे पास चौंसठ, दोनों मिला के हमारे पास कितना हो जाएगा दो सौ उन्नबे।
और दो सौ नब्बे किसका वर्गमूल होता है, यह होता है हमारे पास सत्रह का। तो इसका मतलब h बराबर हमारे पास है सत्रह। अब हमसे पूछा गया है कि कॉसेक थीटा का मान क्या होगा, तो कॉसेक थीटा हमारे पास यहाँ से हमें उल्टा चलना पड़ेगा, अब इधर है ना, यहाँ से हमने पहले टेन थीटा तक यहाँ चले थे, फिर अब हम यहाँ से कॉट से अपना कॉसेक तक यहाँ चलेंगे। तो कॉसेक का कॉसेक की जो वैल्यू होती है हमारे पास कॉसेक थीटा इक्वल टू यह होती है कर्ण बटा लंब, कर्ण बटा लंब। और कर्ण क्या है हमारे पास सत्रह और लंब क्या है हमारे पास आठ, तो सत्रह बटा आठ, मतलब कि हमारा option A is the right answer. चलिए चलते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। और हमारा अगला प्रश्न है, अगर tan A plus B equal to under root three cos A minus B equal to under root three upon two और A is greater than B, तो ए और बी का मान ज्ञात कीजिए। चलिए देखिएगा, हमारे पास दिया हुआ है सबसे पहले tan A plus B equal to root three, तो रूट थ्री हमारे पास टेन की किस डिग्री के लिए होगा, तो यह होता है हमारे पास टेन सिक्सटी के लिए। तो इसका मतलब यह होगा tan A plus B equal to tan sixty degree. Tan से हमारा टेन कैंसिल हुआ, हमारे पास फाइनली क्या बचा, ए प्लस बी बराबर साठ डिग्री, है ना। अगला दिया हुआ है हमारे पास कॉस ए माइनस बी बराबर अंडर रूट थ्री अपॉन टू, तो under root three upon two cos की किस डिग्री के लिए होगा, यह होता है हमारे पास कॉस थर्टी बराबर under root three upon two, है ना। तो यह होगा हमारे पास कॉस ए माइनस बी बराबर कॉस तीस डिग्री। तो कॉस से हमारे पास कॉस कैंसिल हुआ, तो फाइनली क्या बचा हमारे पास, ए माइनस बी बराबर तीस डिग्री। तो इनको आपस में जोड़ने पर यह बी बी आपस में कट जाएंगे, हमारे पास बचेगा टू ए, टू ए बराबर हो जाएगा हमारे पास नाइन्टी, तो ए बराबर कितना मिला हमारे पास पैंतालीस। तो ए बराबर पैंतालीस है, तो ए की वैल्यू आप इनमें से किसी में रख दीजिए, चाहे यहाँ पर रखिए चाहे यहाँ पर रखिए, तो हमारे पास बी मिलेगा। तो चलिए हम रखते हैं पहले वाले में, तो ए बराबर पैंतालीस है तो बी बराबर कितना हो जाएगा, यहाँ पैंतालीस ट्रांसफ़र होगा सिक्सटी के साथ, और साठ ऋण पैंतालीस बराबर होता है हमारे पास कितना, पंद्रह। तो इसका मतलब जो हमारा ऑप्शन नंबर बी है वह बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पर, और हमारा अगला प्रश्न है cot 15 degree into cot 20 degree into cot 70 degree into cot 75 degree. तो चलिए दोस्तों, जब भी हमारे पास इस तरीके का कोई प्रश्न होता है, सिर्फ हमारे पास कॉट की बात नहीं कर रहा हूं मैं, मैं बात कर रहा हूं चाहे यह साइन में हो, चाहे वह आपका कॉस में हो, चाहे वह आपका टेन में हो या किसी में भी हो। तो इन्हें हम रिलेट करते हैं सबसे पहले दो ऐसे वैल्यू से जो मिल करके नब्बे बनाते हैं। तो देखिए हमारे पास कॉट पंद्रह है, कॉट पिचहत्तर है तो पिचहत्तर और पंद्रह मिल करके नब्बे बनाते हैं, है ना। इसी तरीके से कॉट ट्वेंटी है, कॉट सेवेंटी है, दोनों मिला के हमारे पास नब्बे बनाते हैं। तो सबसे पहले मैं इसे फिर से लिख लेता हूँ कि एक तरीके cot fifteen degree into cot seventy five degree एक साथ लिख लेते हैं हम इन्हें, कॉट ट्वेंटी डिग्री। वैसे यह जरूरी नहीं है कि हम इन्हें साथ में लिखें, हम इन्हें डायरेक्टली सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन मैं यह सिर्फ आपको समझाने के लिए एक साथ लिख रहा हूँ। देखिएगा कॉट ट्वेंटी डिग्री ये होगा और इसके साथ आएगा कॉट सेवेंटी डिग्री। अब मैं कॉट सेवेंटी फाइव को क्या लिख सकता हूँ, हमें चेंज करना है इसे कॉट नाइन्टी माइनस थीटा की फॉर्म में, तो यह होगा हमारे पास कॉट फिफ्टीन डिग्री, तो हमारे पास यही रहेगा। मैं इसे चेंज कर लेता हूँ, जरूरी नहीं है कि हम सिर्फ इसी को चेंज करें, हम इसे भी चेंज कर सकते हैं। तो देखिएगा यह होगा हमारे पास cot ninety, cot ninety minus theta. मैं थीटा में लिखूंगा पंद्रह, पंद्रह डिग्री। यदि मैं नब्बे में से पंद्रह माइनस करूं तो पिचहत्तर ही तो मिलेगा, तो फिर हमारे पास कॉट सेवेंटी फाइव मिल जाएगा। आगे होगा कॉट ट्वेंटी डिग्री, तो यह हो जाएगा हमारे पास कॉट नाइन्टी माइनस ट्वेंटी डिग्री। अब होगा हमारे पास cot fifteen degree into cot ninety minus theta होता है हमारे पास टेन थीटा, तो यह हो जाएगा हमारे पास tan fifteen into cot twenty into cot ninety minus theta होता है हमारे पास टेन थीटा, तो यह हो जाएगा हमारे पास टेन ट्वेंटी। टेन को चेंज करते हैं कॉट की फॉर्म में, तो यह होगा हमारे पास कॉट फिफ्टीन इंटू टेन होता है हमारे पास वन अपॉन कॉट, तो यह हो जाएगा one upon cot fifteen into cot twenty into यह हो जाएगा हमारे पास one upon tan twenty, sorry cot twenty. तो कॉट ट्वेंटी से हमारे पास कॉट ट्वेंटी कटेगा, कॉट फिफ्टीन से हमारे पास कॉट फिफ्टीन कटेगा और फाइनली हमारे पास एक गुणा एक बचेगा, जिसकी वैल्यू हमारे पास एक मिलेगी, मतलब कि हमारा option number C is the right answer. तो चलिए चलते हैं हमारे आज के अंतिम प्रश्न पर, और आज का हमारा अंतिम प्रश्न है sine 45 plus theta minus cos 45 minus theta का मान क्या है। तो चलिए दोस्तों देखिएगा, जो यह हमारे पास प्रश्न इतना दिया हुआ है साइन 45 प्लस थीटा यह हमारे पास फॉर्म में है किसके, साइन ए प्लस बी के, और इतना जो हमारे पास कॉस 45 माइनस थीटा दिया हुआ है यह हमारे पास फॉर्मूले में है कॉस ए माइनस बी के। तो सबसे पहले आप देखिएगा साइन ए प्लस बी का हमारे पास जो फॉर्मूला होता है वह होता है sine A into cos B plus sine B into cos A. Okay, A है हमारे पास यहाँ पर क्या, 45, बी है हमारे पास यहाँ पर थीटा। तो चलिए इनकी वैल्यू रखते हैं, तो यह हो जाएगा हमारे पास साइन ए बराबर हमारे पास 45 डिग्री है, तो यह हो जाएगा 45 डिग्री इंटू कॉस बी हमारे पास थीटा है, तो यह हो जाएगा cos B, sine B, B हमारे पास थीटा है तो sine B into cos A हमारे पास 45 है, तो यह हो जाएगा हमारे पास 45 डिग्री। इसी तरीके से हमारे पास क्या होगा, चलिए यहाँ पे लिखते हैं, यह होगा हमारे पास कॉस ए माइनस बी, और कॉस ए माइनस बी होता है हमारे पास cos A cos B plus sine A sine B. Okay, तो यह होगा हमारे पास कॉस ए, तो यह हो जाएगा हमारे पास कॉस 45 डिग्री, कॉस बी मतलब cos theta plus sine A, तो यह हो जाएगा हमारे पास साइन 45 डिग्री, तो साइन थीटा। अब यह कहता है यह हमारे पास sine 45 minus theta plus theta minus cos 45 minus theta, तो यह हमारे पास माइनस है तो इनको आपस में माइनस करते हैं, तो यह हो जाएगा हमारे पास, इनके साथ साथ हम वैल्यूज को रखते हैं। साइन 45 होता है हमारे पास वन बाई रूट टू, तो यह हो जाएगा साइन 45 one upon root two into cos theta तो हमारे पास सेम रहेगा, प्लस साइन थीटा हमारे पास फिर से सेम रहेगा, कॉस 45 डिग्री यह भी हमारे पास वन बाई रूट टू होगा। क्यों? क्योंकि हमारे पास साइन थीटा और कॉस थीटा की वैल्यू 45 डिग्री में समान होते हैं, तो यह होगा हमारे पास one by root two minus, अब यहाँ से माइनस शुरू होता है, कॉस 45 डिग्री फिर से वन बाई रूट टू, हमारे पास cos theta as it is रहेगा, या प्लस है माइनस हो रहा है तो माइनस हो जाएगा यहाँ पर, यह हो जाएगा हमारे पास साइन 45 डिग्री, तो साइन 45 की वैल्यू है फिर से one by root two sine theta. Finally हमारे पास बचता है साइन थीटा। अब हमारे पास जो प्लस का है उसे माइनस के साथ उसके काट देंगे, और जो हमारे जो मतलब आपस में मिल रहे हैं उन्हें काट लेते हैं। देखिएगा minus one upon root two cos theta हमारे पास one upon root two cos theta के साथ कट जाएगा, तो यह होगा, यह कटेगा हमारे पास इसके साथ, या प्लस वाला यह कटेगा इसके माइनस के साथ, और फाइनली हमारे पास बचेगा क्या, जीरो। तो इसका मतलब हमारा जो सही आंसर है वह है हमारा option number D is the right answer. चलिए दोस्तों, उम्मीद है कि आपको यह सेशन ज़रूर पसंद आया होगा। यदि आपको यह सेशन पसंद आया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हमारी आने वाली हर एक नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक मिलती रहे। वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट ज़रूर करें। Thank you and thanks for watching.